Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम बात करने वाले हैं maths के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के विषय में और इसके साथ ही हम बताएंगे त्रिभुज और त्रिभुज के प्रकार के विषय में और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे उससे रिलेटेड यानी कि त्रिभुज से रिलेटेड टॉप 15 क्वेश्चंस की, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। त्रिभुज कहते किसको हैं? तो तीन असंरेख बिंदुओं को सरल रेखाओं द्वारा मिलाने पर जो आकृति बनती है उसे त्रिभुज कहते हैं। तीन असंरेख बिंदु मतलब तीन बिंदु जो एक लाइन में ना हो, जैसे ये बिंदु कोई तीन है तो इनको मिलाकर जो आकृति बनती है उसे त्रिभुज कहते हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी संरेख है इस टाइप से, यानी कि एक ही रेखा में है, तो उनसे कोई भी त्रिभुज नहीं बनेगा। यानी कि कहने का मतलब यह है कि त्रिभुज बनाने के लिए तीन असंरेख बिंदुओं की ज़रूरत होती है। तो ये हो गई त्रिभुज की डिफिनेशन। अब त्रिभुज के अंग के विषय में बात कर लेते हैं। त्रिभुज के अंग, तो त्रिभुज के छः अंग होते हैं। एक तो तीन भुजाएं हो गई है और तीन ये कोण हो गए। और नेक्स्ट बात है त्रिभुज के अंतःकोणों का योग कितना होता है। त्रिभुज के अंतःकोणों का योग 180 अंश होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब त्रिभुज के भेद या प्रकार के विषय में जान लेते हैं। तो त्रिभुज को दो आधार पे डिवाइड किया जाता है, यानी कि वर्गीकृत किया जाता है। एक तो हो गया आपका भुजाओं के आधार पर, दूसरा हो गया कोण के आधार पर। तो भुजाओं के आधार पे आपके तीन प्रकार के त्रिभुज होते हैं। एक तो विषमबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज और समद्विबाहु त्रिभुज। विषमबाहु त्रिभुज क्या होता है? विषम यानी कि जो समान ना हो, बाहु मतलब भुजा। तो ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएं असमान हों, यानी कि ये भुजा, ये भुजा और ये भुजा, तीनों भुजाओं की लंबाई अलग अलग हो, वो विषमबाहु त्रिभुज कहलाता है। नेक्स्ट है समबाहु त्रिभुज। सम यानी कि समान, बाहु मतलब भुजा है। वो ऐसा त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं, समबाहु त्रिभुज कहलाता है। और समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक अंतःकोण 60 अंश का होता है। नेक्स्ट है समद्विबाहु त्रिभुज। ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं बराबर होती हैं, कोई भी दो भुजा, जैसे मान लीजिए ये दो भुजाएं या तो बराबर होंगी, या तो ये भुजा और ये भुजा बराबर होगी, या तो ये भुजा ये भुजा बराबर होगी। कहने का मतलब ये है त्रिभुज की कोई दो भुजाएं बराबर होनी चाहिए, तभी वो समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है। अब आते हैं कोण के आधार पर त्रिभुजों के प्रकार। कोण के आधार पर भी त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। एक तो होता है आपका समकोण त्रिभुज, दूसरा न्यून कोण त्रिभुज, तीसरा अधिक कोण त्रिभुज। तो समकोण त्रिभुज क्या होता है? ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री का होता है वो समकोण त्रिभुज कहलाता है। और जो नीचे का ये आधार होता है, नीचे का पोर्शन जो होता है, जैसे इस त्रिभुज में आप देख लीजिए बी सी है, इसे आधार कहेंगे। और जो लंबवत रेखा होती है, लंबवत लाइन होती है, इसे लंब कहते हैं। और ये होता है कर्ण। तो समकोण त्रिभुज में एक रिलेशन बनता है भुजाओं में, उसे कहते हैं कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, इसे कहते हैं पाइथागोरस प्रमेय। ठीक है, नेक्स्ट है न्यून कोण त्रिभुज। ऐसा त्रिभुज जिसके सभी अंतःकोण 90 अंश से कम हो वह न्यून कोण त्रिभुज कहलाता है। जैसे ये कोण 70 है, ये 30 है, ये, ये है आपका 80। तो ये सभी कोण 90 अंश से कम है, इसलिए इसे न्यून कोण त्रिभुज कहेंगे। नेक्स्ट है अधिक कोण त्रिभुज। ऐसा त्रिभुज जिसके, जिसमें एक कोण अधिक कोण होता है, जैसे ये इसमें बी कोण जो है 110 डिग्री दिया है, बाकी एक है 30, दूसरा है 40, यानी कि अधिक कोण वह त्रिभुज होता है जिसमें एक कोण अधिक कोण होता है। ठीक है, तो चलिए अब त्रिभुज और वृत्त से संबंधित क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, चित्र में कोण बी 70 है, 70 डिग्री है, कोण सी 60 डिग्री है, ई बी सी का, ई बी सी का मध्य बिंदु है, एफ ए बी का मध्य बिंदु है, कोण एफ ई बी यानी कि एफ ई बी यानी कि ये कोण हमें ज्ञात करना है। तो चलिए देखते हैं, ये त्रिभुज दे रखा है और ये इसकी मध्य बिंदु से मिलाने वाली रेखा है, तो ये दोनों रेखाएं समांतर होंगी, क्योंकि अगर कोई त्रिभुज दे रखा है और उसमें कह रहा है कि किसी लाइन के इसका ये मध्य बिंदु हो गया और इस लाइन का ये मध्य बिंदु हो गया, तो इनको जब मिलाएंगे तो जो आधार होगा वो इस रेखा के समानांतर होगा। यानी कि प्रमेय होती है कि किसी त्रिभुज के दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने पर बनने वाली रेखा तीसरी रेखा के समांतर होती है। तो इस हिसाब से ये लाइन और ये लाइन समांतर हो गई, ये इसे तिर्यक रेखा काट रही है, तो ये कोण और ये कोण संगत कोण हो गए और संगत कोण बराबर होते हैं। तो अगर ये 60 है तो ये भी 60 हो जाएगा, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर बी 60 डिग्री सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकृति में कोण P Q R, P Q R 70 degree, Q P R, Q P R 40 degree, तो P R S, P R S हमें निकालना है। तो देखते हैं, त्रिभुज पी क्यू आर में हम देख रहे हैं जो कोण पी आर एस है ये बहिष्कोण है, यानी कि त्रिभुज पी क्यू आर का यह बहिष्कोण है। तो प्रमेय होती है बहिष्कोण किसी त्रिभुज के सुदूर स्थित अंतःकोणों के योग के बराबर होता है। तो सुदूर स्थित अंतःकोण कौन है इस त्रिभुज में, यानी कि ये बहिष्कोण है, ये तो पास में स्थित अंतःकोण है तो इससे कोई मतलब है नहीं हमें। ये सुदूर स्थित अंतःकोण है और बहिष्कोण जो होता है सुदूर स्थित अंतःकोणों के योग के बराबर होता है। तो हमें करना क्या है, सत्तर और चौबीस को जोड़ देना है। तो सत्तर चौबीस जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, चौरानवे, यानी कि आंसर नंबर बीस का सही है। आपको ये प्रमेय ध्यान रखनी है कि किसी त्रिभुज का बहिष्कोण उसके सुदूर स्थित अंतःकोणों के योग के बराबर होता है। तो सुदूर स्थित अंतःकोण इसमें सत्रह और चौबीस हैं, तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो बहिष्कोण आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में चित्र में यदि ए बी बराबर बी सी और ए बी सी बराबर नब्बे डिग्री, ए बी सी कोण जो है वो नब्बे डिग्री है, ये लाइन और ये लाइन बराबर है, तो बी सी डी का मान होगा, बी सी डी कोण जो है बी सी डी इस कोण का हमें मान निकालना है। तो हम देखते हैं ये नब्बे डिग्री है और ये लाइन ये लाइन बराबर है, ठीक है। तो ये लाइन बराबर है, ये लाइन दोनों बराबर हैं, तो इनके सामने के, इसके सामने का कोण ये वाला, इसके सामने का कोण ये वाला, ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे, यानी कि ये कोण और ये कोण भी बराबर होंगे। तो सम, ये आप देख रहे हैं ये समकोण त्रिभुज है ए बी सी, तो यदि ये नब्बे है तो इन दोनों का योग भी नब्बे होगा, क्योंकि समकोण त्रिभुज के अंतःकोणों का योग एक सौ अस्सी होता है। और हमने कहा कि ये भुजा और ये भुजा बराबर है तो इनके सामने के ये कोण भी बराबर होंगे, तो इन दो कोणों का योग नब्बे है, तो ये जब आधा करेंगे तो ये पैंतालीस का हो जाएगा, ये भी पैंतालीस का हो जाएगा, यानी कि ये कोण हमारा निकल आया पैंतालीस का। और ये एक सरल रेखा है, तो ये अगर पैंतालीस का है तो ये कितने का हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, यानी कि हम कहेंगे एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस, तो ये हो जाएगा आपका एक सौ पैंतीस, यानी कि आपका ऑप्शन इसमें सही होता है ऑप्शन नंबर ए एक सौ पैंतीस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न चित्र में त्रिभुज कितने हैं। त्रिभुजों की संख्या आपको बतानी है कि इस चित्र में त्रिभुजों की संख्या कितनी है। तो सबसे पहले हम बड़े त्रिभुज को काउंट करेंगे। पहला ये वाला हो गया एक, दो, ये हो गया तीन, ये हो गया चार, ये हो गया आपका पाँच, यानी कि त्रिभुजों की संख्या कितनी है, पाँच। ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। तो त्रिभुज काउंट करने के लिए आपको सबसे बड़ा फिगर पहले लेना है, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, लास्ट में सबसे छोटा। इस हिसाब से आप अगर काउंट करेंगे तो आप काउंटिंग में गलती नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समद्विबाहु त्रिभुज की कोई दो भुजाएं सदैव घटती हैं, बढ़ती हैं, बराबर रहती हैं, घट या बढ़ सकती हैं। तो अभी आपको बताया गया समद्विबाहु त्रिभुज वह त्रिभुज होती है जिसकी होता है जिसकी दो भुजाएं बराबर होती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक त्रिभुज की भुजाओं की माप 8 सेंटीमीटर, 17 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर है, त्रिभुज का प्रकार बताइए। आपके ऑप्शन है समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज। आपको यह बताना है कि ये जो ऊपर भुजाओं की लंबाई दे रखी है उस हिसाब से ऑप्शन में आपका कौन सा त्रिभुज सही है। तो हम ऑप्शन से देखते हैं। पहले आते हैं समबाहु त्रिभुज पे। समबाहु त्रिभुज वह त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं। तो इसमें देख रहे हैं आप, एक पंद्रह है, एक सत्रह है, एक आठ है, तो ये ऑप्शन सही नहीं है। नेक्स्ट है समद्विबाहु त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं बराबर होती हैं, तो इसमें तीनों भुजाएं अलग अलग हैं लंबाई की, इसलिए ये भी ऑप्शन गलत होता है। नेक्स्ट है अधिक कोण त्रिभुज और समकोण त्रिभुज। तो सम अधिक कोण त्रिभुज और इसमें दो में से एक सही हो सकता है। तो हम देखते हैं पहले समकोण त्रिभुज को। तो समकोण त्रिभुज चेक करने के लिए क्या कहते हैं, पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं, यानी कि कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। इस कंडीशन को अगर हम भुजाएं रख के फॉलो कर दें, बराबर कर दें, तो ये समकोण त्रिभुज हो सकता है। तो क्या करेंगे, कर्ण मतलब जो सबसे बड़ी भुजा होती है, यानी कि सत्रह का स्क्वायर बराबर पंद्रह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर, ठीक। तो ये सत्रह का स्क्वायर करेंगे दो सौ नवासी आएगा, पंद्रह का आएगा दो सौ पच्चीस प्लस ये हो गया चौंसठ, यानी कि इसको जब जोड़ेंगे तो कितना आएगा, पाँच चार नौ छः दो आठ दो, यानी कि ये दो सौ नवासी आ गया, यानी कि ये और ये चीज़ बराबर है, यानी कि हमारा ऑप्शन इसमें सही होता है ऑप्शन नंबर डी, समकोण त्रिभुज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में ए बी बी सी बराबर हैं, यानी कि ये लाइन और ये लाइन भुजा यानी कि बराबर है, और बी ए सी अस्सी है, बी ए सी ये कोड आपका अस्सी दे रखा है, तो आपको बताना है ए सी डी का मान कितना है, ए सी डी का मान आपको बताना है, यानी कि ये बहिष्कोण हमें बताना है। तो अभी आपको बताया गया बहिष्कोण होता क्या है। बहिष्कोण किसी त्रिभुज के सुदूर स्थित अंतःकोणों का योग होता है, यानी कि ये सुदूर स्थित अंतःकोण एक ये है और एक ये है। अगर ये कोण हमें पता चल जाए तो इसमें हम जोड़ देंगे तो हमें बहिष्कोण मिल जाएगा। तो हम आगे कहते क्या हैं, अब कहा गया है कि ये लाइन ये लाइन बराबर है, तो इस लाइन के सामने की भुजा, सॉरी इस लाइन के सामने की का कोण जो है ये 80 है और ये भुजा ये भुजा बराबर है, तो इसके सामने का कोण भी ये 80 हो जाएगा। तो इस कोण से हमें कोई मतलब ही नहीं है, इसको नहीं ज्ञात करेंगे, ये हमारा भी 80 हो जाएगा। अब हम बहिष्कोण पे आते हैं, ये एक सीधी लाइन है जिसका ये पूरा 180 है, तो उसमें से 80 घटा देंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा 100 डिग्री, यानी कि बहिष्कोण हो जाएगा 100 डिग्री। ऑप्शन में नहीं दे रखा है, 100 डिग्री सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समबाहु त्रिभुज की एक भुजा बढ़ाई जाए तो बहिष्कोण कितने अंश का होगा? कोई समबाहु त्रिभुज है, समबाहु मतलब जिसका प्रत्येक कोण 60 डिग्री हो या तीनों भुजाएं बराबर हों, तो इसकी एक भुजा हम बढ़ा देते हैं, तो पूछ रहा है बहिष्कोण ये आपका कितना होगा। तो बहिष्कोण सुदूर स्थित अंतःकोणों के योग के बराबर, तो ये 60, ये 60, ये भी 60 है, तो हमको ये 60 दोनों से मतलब है, तो 60 60 जोड़ देंगे 120, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एन भुजा वाले बहुभुज के किसी शीर्ष से खींचे गए विकर्णों की संख्या के लिए व्यंजक है, यानी कि आपको बताना है एन भुजा वाले बहुभुज के किसी शीर्ष से खींचे गए विकर्णों की संख्या के लिए कौन सा व्यंजक है। तो आपका ऑप्शन इसमें सही होता है option number D N minus three. कैसे? मान लीजिए कोई एन भुजा वाला बहुभुज ये है, ठीक, तो इसमें कितनी भुजाएं हैं, 1 2 3 4 5 6, ठीक। अब इसको हम विकर्ण इसके मिला देते हैं, तो इसके विकर्ण मिलाएंगे तो एक ये हो गया, एक विकर्ण ये हो गया, एक विकर्ण ये हो गया, ठीक है। तो भुजाएं कितनी अभी हमने बताई, एन बताया हमने, भुजाएं 6 बताई हैं, और विकर्ण कितने बताए हैं, विकर्ण हमने बताए हैं 3, 1 1 2 3, तो 3 विकर्ण हो गए। अब हम इस व्यंजक में अगर रख के देखते हैं तो हम रखते हैं एन माइनस तीन वाले व्यंजक में रखते हैं, तो एन कितना है, 6 है, और ये 3 तो सूत्र का है, इस 3 इसमें से घटा देते हैं कितना आएगा, 3 ही आएगा ना, और 3 हम, हम इसमें देख सकते हैं 3 ही विकर्ण हैं ये, तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर डी आपका सही होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग के चारों अंतःकोणों का योग होता है। वर्ग के चारों अंतःकोणों का योग क्या होता है? तो वर्ग का प्रत्येक अंतःकोण नब्बे होता है, तो चारों का कितना हो जाएगा? तीन सौ साठ अंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वृत्त के किसी वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली सरल रेखा क्या कहलाती है? तो ये मान लीजिए वृत्त है, इसी वृत्त के दो बिंदु, एक बिंदु हम मान लेते हैं, एक बिंदु ये है, एक बिंदु ये है, तो दो बिंदुओं से परिच्छेद करने वाली यानी कि आर पार निकलने वाली रेखा, तो वो होती है आपकी छेदक रेखा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए हुए चित्र में अल्फा का मान बताना है, यानी कि इस कोण का मान हमें बताना है। यहाँ ओ वृत्त का केंद्र है, तो आपको इसमें एक प्रमेय याद रखनी होगी कि केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का दो गुना होता है, यानी कि ये अगर साठ है तो ये तीस होगा, या तो हम इसे इस प्रकार से कह सकते हैं, परिधि पर बना कोण केंद्र पर बने कोण का आधा होता है, तो ये अगर साठ है तो ये कितना हो जाएगा? तीस, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सही होता है इसमें सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए चित्र में यदि ओ वृत्त का केंद्र है तो एक्स और वाई के बीच क्या संबंध होगा? ये एक्स कोण है, ये वाई कोण है, इसके बीच हमें संबंध ज्ञात करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आपको बताया गया है कि केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का दो गुना होता है, यानी कि ये कोण जो है इस कोण का दो गुना होगा। तो क्या करेंगे, और ये पूरा कोण कितना है? तीन सौ साठ का, तो ये कोण कितना हो गया? तीन सौ साठ माइनस एक्स, तो तीन सौ साठ माइनस एक्स बराबर कितने का हो जाएगा? टू वाई के। अब इसको हम पक्षांतर कर लेंगे तो x उधर जाएगा प्लस का हो जाएगा x प्लस टू वाई बराबर तीन सौ साठ। यह ऑप्शन आपका सही होता है इसमें, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए चित्र में कोण O A B, O A B यानी कि ये कोण चालीस है तथा कोण हमें ज्ञात करना है ए सी बी, ए सी बी ये कोण हमें ज्ञात करना है। तो क्या करेंगे, ये वृत्त की त्रिज्या है, ये वृत्त की त्रिज्या है, यानी कि इसके सामने का कोण और इसके सामने का ये कोण बराबर होंगे। तो एक कोण हमें दे रखा है चालीस है, तो ये कोण भी कितना हो जाएगा चालीस का। तो अब हम देखेंगे इस त्रिभुज में, त्रिभुज ए ओ बी में, ये चालीस है, ये चालीस है, ये हमें निकालना है। तो ये चालीस चालीस हो गया अस्सी, तो ये हो जाएगा आपका सौ, यानी कि ये कोण आपका निकल आया सौ डिग्री का। तो आप प्रमेय लगा दीजिए कि केंद्र पर बना कोण त्रिभुज पर, त्रिभुज के शीर्ष से वृत्त पर बने कोण का दो गुना होता है। तो क्या करेंगे, ये यहाँ पे सौ आया था तो ये आधा हो जाएगा पचास का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, ओ वृत्त का केंद्र है, कोण ओ सी बी का मान कितना होगा। ओ सी बी यानी कि इस कोण का हमें मान निकालना है। तो अभी आपको बताया गया है कि केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का दो गुना होता है। तो ये अगर 110 का है तो ये कितने का हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 220 का। ये कोण 220 का हुआ और ये पूरा होता है 360 का, तो उसमें से 360 में से 220 घटाएंगे, 360 माइनस 220 कितना आएगा, 140। ठीक है, तो ये कोण आपका कितना हो गया, 140 का। ये 140 का हो गया। अब आगे देखते हैं, ये आपका 140 हो गया और ये वृत्त की त्रिज्या है, ये भी वृत्त की त्रिज्या है, यानी कि इसके सामने का कोण ये और इसके सामने का कोण ये बराबर होंगे। तो ये आपका 140 का हो गया, तो बाकी दोनों का योग कितना होगा, 40 का, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। तो ये 40 हैं और दोनों बराबर हैं, दो से भाग कर देंगे, आ जाएगा आपका 20, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थे आप आज के मैथ का टॉपिक के क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कम से कम दो क्वेश्चन इसमें से बनने ही बनने हैं। सो फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.